इंडिया न्यूज हरियाणा, अपनी बोली अपना चैनल।
लोकतंत्र के महाभारत में
एक और होंगे हमारे सीधे सवाल,
दूसरी ओर होगी जवाबों की ढाल।
क्या तीखे सवालों से बच पाएंगे महारथी?
लोकसभा चुनावों पर विशेष 14 का चक्रव्यूह।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का इंडिया न्यूज हरियाणा पर। मैं हूं Rajeev Raghunandan और ये वक्त है 14 के चक्रव्यूह का। 14 के चक्रव्यूह में आज हमारे साथ होंगे Vedpal Tanwar. Vedpal Tanwar मिर्चपुर कांड के हीरो कहे जाते हैं। इन पर राजद्रोह और देशद्रोह के भी कई आरोप लगे हैं। Vedpal Tanwar ने इन सारे आरोपों का बड़ी बहादुरी के साथ सामना किया है और आजकल वो सियासत में सक्रिय हैं। मूलतः व्यापारी माने जाने वाले Vedpal Tanwar ने अपने सियासी सफर की शुरुआत बीजेपी से की, लेकिन जब बीजेपी में बात नहीं बनी तो उन्होंने बीएसपी का रुख कर लिया और अब वो बीएसपी की टिकट पर भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा सीट से चुनाव मैदान में है। तो चर्चा शुरू करेंगे 14 के चक्रव्यूह में Vedpal Tanwar से। तो 14 के चक्रव्यूह में Vedpal Tanwar हमारे साथ मौजूद है। तंवर साहब, बहुत स्वागत इंडिया न्यूज हरियाणा पर। 14 का चक्रव्यूह में आप बीजेपी में गए, लेकिन बीजेपी में जब आपको टिकट नहीं मिली तो आप बीएसपी में चले गए और बीएसपी ने आपको भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा क्षेत्र से चुनाव मैदान में उतार दिया। किस तरह की तैयारी चल रही है सर? क्या आप चुनाव जीत रहे हैं?
बिल्कुल, हम चुनाव जीत रहे हैं, पूरा लोगों में जोश है और चुनाव मैं नहीं, हरियाणा प्रदेश का भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा का हर कार्यकर्ता जीत रहा है। हरियाणा प्रदेश में जिस तरीके की हालात है आपको अच्छे तरीके से पता है कि यहाँ एक बरादरी के लोगों को छोड़ करके 35 बरादरी को लोगों का समर्थन मेरे पास है और ये हार जीत मेरी अकेले की नहीं है, हार जीत भी 35 बरादरी के लोगों की है,
जी। लेकिन तंवर साहब, जो राजनीतिक पंडित हैं, जो राजनीतिक विश्लेषक हैं, वो ये मान रहे हैं कि भिवानी महेंद्रगढ़ में आप कहीं मुकाबले में नहीं है।
35 बरादरी के लोगों की है। आज पूरे प्रदेश में एक मूवमेंट चल रहा है कि
जब भी भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा क्षेत्र का विश्लेषण होता है तो वहां पर त्रिकोणीय मुकाबला देखने को मिल रहा है। वहां मुकाबला है श्रुति चौधरी, धर्मवीर और इंडियन नेशनल लोकदल के राव बहादुर के बीच। आप तो वहां मुकाबले में है ही नहीं, फिर आपकी ये जो दावेदारी है इसमें कितना दम है?
बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। वो लोग एक तरफ है, मैं एक तरफ हूं, मेरा उनसे कोई मुकाबला नहीं है। वो तीनों एक, जितने वोट तीनों लेंगे मैं उनसे ज्यादा, तीनों से ज्यादा एकला लूंगा। ये सही है। ये तीनों के तीनों एक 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 उनका कैडर बेस है, उनके जो वोट है वो एक जात बात बरादरी के वोट है, जाट से न्यारा उनका कोई वोट नहीं है। दूसरे गैर जाटों के वोट हैं वो मेरे को मिल रहे हैं, इसलिए मैं जीत रहा हूं, इसमें कोई शक नहीं। मैं पहले भी कह रहा था, एक नारा लगा हुआ है यहाँ, चौटाला धर्मवीर कांग्रेस आई, एक वोट ते तीनों मरे कसाई का नारा चल रहा है। और उस लोग का जोश के साथ वो लोग मेरे साथ काम कर रहे हैं। 35 बरादरी के लोगों का ये सबका सब ग्राफ सभी लोगों ने पीछे ब्राह्मणों ने नेम किया, कुम्हारों ने नेम किया, चमारों ने नेम किया और अदर कास्ट बैकवर्ड कास्ट ने नेम किया कि हम इनको वोट नहीं देंगे।
तंवर साहब, आप जानते हैं हर चुनाव में कुछ इस तरह के नारे चलते हैं, लेकिन सिर्फ नारों से चुनाव नहीं जीते जाते। Vedpal Tanwar साहब, आप जानते हैं कोई ऐसा चुनाव नहीं होता जहां इस तरह के नारे नहीं हो।
ऐसा नेम हुआ हुआ है अखबारों में। या तो नेम करने वाले झूठे हैं, नहीं मैं जीतूंगा।
तंवर साहब, एक चीज बताइए मुझे, आप किस आधार पर इस बात को कह रहे हैं और आपने
देखो, नारे की बात यह है कि या तो मैं कह रहा हूं कि या तो नेम करने वाले झूठ बोल रहे हैं या मैं सच्चा हूं।
उस इलाके के लिए ऐसा क्या किया है कि आप कह रहे हैं कि वो तीनों एक तरफ और आप एक तरफ?
अगर 30% भी नेम करने वाले, अब की बार हरियाणा प्रदेश की जनता ने ये बनाया हुआ है कि हम इनको कोई वोट नहीं देंगे। हरियाणा प्रदेश में गैर जाट, क्योंकि इनके जुल्म ज्यादा हो गए हैं। इन्होंने, मैंने मिर्चपुर आंदोलन लड़ा और खरक गोली कांड लड़ा, बगाना का आंदोलन लड़ा, आज भी डाबड़ा रेप केस का मुकदमा लड़ा। आज भी मैं कहता हूं, मैं अभी अभी हॉस्पिटल से आया हूं। बगाना गांव की 4 बच्चियों के साथ बलात्कार हुआ, मैं वहां गया, उनकी बात उनकी बच्चियों को उठा करके लेकर गए अहमदाबाद। अभी देखिए, मैं अभी बच्चियों की मेडिकल हुआ है, उन लोगों के खिलाफ जुल्म है और जो जुल्म मेरे साथ किया है शायद किसी के साथ इन लोगों ने नहीं किया। उन लोगों ने मेरे
नहीं तंवर
क्या
साथ किस तरीके से
साहब
हुआ आपके साथ जुल्म?
राजद्रोह का मुकदमा लगा करके मेरे को पिटाई करके 7 दिन तक रिमांड पे रखा। जो मेरी हालात की वो बात लोग देख रहे हैं। 35 बरादरी की मैंने बात की, मैंने कोई गुनाह नहीं किया। जनता उनसे पूछ रही है कि वेदपाल का कसूर क्या था, उस पर क्यों रिमांड किया, क्यों उसको पिटाई की।
आप जानते हैं आंदोलन करना और चुनाव लड़ना दोनों अलग अलग चीजें हैं।
और मेरी बरादरी के लोग तो इस बात को तैयार है, इस बात के लिए बिल्कुल मन बना चुके हैं कि वो वोट मेरे को देंगे।
तंवर साहब,
ये 35 बरादरी के सम्मान की लड़ाई लड़ रहा हूं मैं, 35 बरादरी के लोगों की हक की लड़ाई लड़ रहा हूं मैं।
आपकी बात अपनी जगह सही हो सकती है। तंवर साहब, आपकी बात अपनी जगह सही हो सकती है, आपने आंदोलन किए होंगे, इससे इनकार नहीं है, आप दलितों के साथ खड़े रहे होंगे अन्याय में, यह भी सही है, लेकिन आंदोलन करना एक अलग चीज है और सियासी चुनावी राजनीति करना एक अलग चीज है।
मेरा सम्मान वो लोग करेंगे। मैं राजद्रोह के मुकदमे में रहा, जनता उनसे पूछ रही है, जनता कोई अलग चीज नहीं है। अगर आप देखिए, जनता की आवाज उठाएंगे, जनता भ्रष्टाचारियों को वोट नहीं देगी, जो लूट रहे उनको वोट नहीं देगी, जनता उसको वोट देगी जो उनके हकों की बात करता है, उनके बात की बात करता है। अगर जनता के अगर कोई किसी ने मेरे जैसे आदमी को अगर अविश्वास खो दिया तो इनकी कौन लड़ाई लड़ेगा? मैं लड़ाई लड़ रहा हूं तो वो अगर उन्होंने मेरे से आस्था नहीं रखी,
ये
ठीक
मैंने उनसे नहीं रखी, तो लड़ाई लड़ने वाला कौन रहेगा?
तंवर साहब, ये दावे तो तमाम सब नेता करते हैं कि हम जनता की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम जनता के हकों की लड़ाई लड़ रहे हैं, उनकी समस्याओं का निदान कर रहे हैं, उनके जीवन में जिसको कहते हैं कि खुशहाली आए, उनका जीवन बेहतर हो, इसके लिए हम संघर्ष कर रहे हैं।
आगे से भाग जाएंगे लोग। आज जनता का पूर्णतः 35 एक बरादरी को छोड़ करके देखिए, आज भी
ये तो तमाम नेता बोलते हैं, आप क्या खास कर रहे हैं ये बताइए।
मैं आप आर्य साहब 77 के इमरजेंसी के बाद मैं राजनीतिक में कोई राजनीतिक जेल नहीं गया, किसी की बहन बेटी मैंने नहीं छेड़ी, मैंने फिर भी राजद्रोह का मुकदमा उठा, 7 दिन के रिमांड मेरे हुए।
जी,
लोग, जनता के लोग जानते हैं ये बात। मेरा जवान बेटा इसमें गया, मेरी हालात क्या बढ़ाई, मेरे को बर्बाद करके रख दिया इन लोगों ने, इनको ताकि गैर जाट की बात ना करूं। इस आंदोलन को मैंने रोकने का काम किया और मैं आज मेरी जनता के सामने रो रहा हूं। जितने घाव मेरे छाती में है, मेरे आग इन्होंने लगाई हुई है, वो देखने की बात है। आज मेरा आखिरी एंड है। अगर जनता ने मेरे से विश्वास नहीं किया तो मैं उनके बीच में नहीं हूंगा, आवाज उठाने वाला कोई नहीं होगा वो लोगों को जिंदा मारने के। आज के देखिए दूसरा कैंडिडेट, 5 हत्या भाजपा के कैंडिडेट के 5 हत्याओं का केस है। 3 जुई में उसने मारे, 2 गां रेलवे फाटक में मारी और एक राजेश यादव को मारने का काम किया।
ठीक है, ठीक है,
उस आदमी ने इतनी हत्याएं करी, क्रिमिनल प्रवृत्ति का आदमी है, उस आदमी को बीजेपी ने टिकट दे दिया, वो इलेक्शन लड़ रहा है। जनता और
तंवर साहब,
ठीक है।
सरकार को गुंडा आदमी सोना के टक्के
ये तो आपकी जिसको
और तंवर साहब ऐसे आरोप लगते हैं, ठीक है, आप हमें ये बताइए तंवर साहब, आरोप आप पर लगे हुए हैं, तंवर साहब आप पर यह आरोप लगता है, आप पर यह आरोप लगता है कि आप मूलतः व्यापारी हैं, पहले आप चुनाव लड़ने के लिए, टिकट लेने के लिए बीजेपी में गए और जब आपका बीजेपी में यह सपना पूरा नहीं हुआ तो आपने बीएसपी का दामन थाम लिया।
रिश्तेदारों को नहीं छोड़ा, वो आज फिर इलेक्शन लड़ने की बात करता है। मुझे दुख इस बात की है, मैंने आरक्षण का विरोध किया।
क्या यह बात सही है कि आप किसी भी तरह से चुनाव लड़ना चाहते हैं, आप किसी भी तरह से किसी पार्टी की टिकट चाहते हैं और अब आप बीएसपी की टिकट पर चुनाव मैदान में हैं?
देखिए मेरा पिताजी एक आम किसान है और मैंने 400 रुपए की नौकरी की है। व्यापारी कहां से हो गया?
मैंने नौकरी गांव के रोड से उठ के आया हूं और बिल्कुल इनसे पूछ लेना कि वेदपाल ने पब्लिक हेल्थ में नौकरी करके यहां तक पहुंचने का मैंने काम किया है। मैं कोई व्यापारी नहीं हूं, मैंने हमेशा मजदूर यूनियन में काम किया, मजदूरों की लड़ाई लड़ी, गरीबों की लड़ाई लड़ी, हर अनदेखी का मैंने इसलिए लड़ाई लड़ी कि मैं क्षत्रिय हूं, छात्र धर्म का पालन कर रहा हूं। मेरा कोई बैकग्राउंड व्यापारी नहीं है। जाके मेरा घर देखिए, आज चाहे मैंने व्यापार के जरिए दो पैसे किसी के जरिए मैंने कमा लिए, बाकी मैं उस हालात से बिल्कुल आम घर से उठ के आया हुआ आदमी हूँ, आम आदमी हूँ मैं। इस बात के लिए मैं आपको कहना चाहता हूँ।
चलिए तंवर साहब,
और मेरे को ये पूछ लेना, ये लोग भी कहते हैं कि वेदपाल नौकरी करता था, बिल्कुल 400 रुपए की नौकरी करता था मैं।
ये।
इंडिया न्यूज हरियाणा, अपनी बोली अपना चैनल।